आपना F1 फोन लांच किया था तो वो काफी जादा एक हाइप रेट होगे थी क्यों उसमें आपको मिले थे OnePlus 6 के कुछ अमेजिंग फीचर चैसे उसके कैमरा उसका Snapdragon प्रॉसेसर वो सब फीचर आपको वो फोन में में मिले थे वह भी कम प्राइश में तो इस फोने काफी जादा हाइप पकड़ी तो इस साल फिर से अभी दो दिन बाद पोको एक और नहीं अपना फोन लाँच करने वाला है जो कि होने वाला है पोको एक स्टूर तो यहां पर एक पोको अपना एक सीरीज लाँच कर रहा है और देखते हैं इस फोन में इस बार क्या हमें मिलने वाला है और कितने अमेजिग फीचर इस बार रहने वाले हैं तो बन और आप देख रहे हैं Tech Advisor Pro, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसके डिस्प्ले से तो यहां पर आपको मिल जाता है 6.7 इंच का फुल अमुलेट डिस्प्ले और इसका जो पिक्सल रेजवेशन है वो है 1080p x 2400 पिक्सल और यहां पर आपको फ्रेंड साइड में ग्रॉलिडास 5 का सपोर्ट मिल जाता है जो कि आप पी डिस्प्ले को प्रोटेक्ट करेगा और इसके बात करते हैं हम इसके कैमरा पार मिल जात 2 और 2 वेपिक्सल के 2 रेमिल जाता है जुकि आएख द अधर संसर RAW प्लूक्या प्लाट सेटैप प्लाइट थू में मिल जाता थाक्ट में हो ओन्य कंज यहां पर आपको फेंड़ सेट आप मिलने वाले है तो यहांPat hostage तक3 बार है बोस्तिल सेड़क्श प्रक्रान यहां अब बात रहते हैं हम इसके परफॉमेंस के वारे में तो यहां पर आप स्नाफडेगन 730 प्रोसेसर में जाता है और अगर मैं बात करूँ इसके राम के बारे में तो यहां पर आपको डिफरेंट ऑप्शन में जाते हैं 6GB और 8GB का जोगी लास्ट थी आपको पोको F1 में दिय जया गया था और अगर मैं इसके स्क्राइब करूँ आपको इसमें 64GB, 128GB और 256GB का आप्शन मिल जाता है इसमें टो-रीज को मिल जाते ही आश को अपने एक बैटरि इसमें मिल जाती है और अगर म मैं इसके बात करूँ तो यहां पर आपको 4500 mAh की बैटरे बैटरी मिल कि आपको फोन है वो फुल चार्ज कर सकता है तो यहां पर आपको छाजिंग भी बहतर इसमें मिल जाती है और अब बात करते हैं इसके आफ़ी काफियादा लोगों में अंद्ध्यूजन है कि इसमें आपको तो 5G support मिलता है या पर नहीं तो यह चीज मैं आपर clear करते हूं कि अभी इंडिया में इतना ज्यादा 5G का craze नहीं फैलाया है और यहां पर strong network इतने नहीं है तो 5G support इसमें नहीं मिलने वाला है आपको और अगर हम इसके color variant के बारे में बात करें तो यहां पर आपको 3 color option इसमे करते हैं कि 20,000 होनी चाहिए तो यह काफी ज्यादा sell हो सकता है और लोग काफी ज्यादा इसे पसंद भी करेंगे इस price range में तो यह थी overall information Foco X2 के बारे में और बाकी चाहर थारीकों यानि की दो दुन बात देखते हैं कि इसका official launch में क्या-क्या इसमें मिलता है आपका अपना क्या opinion है इस phone के बारे मुझे कमें ज़रूर बताईए और अब तक लिए इस video को like कीजिए, share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले मिलते हैं अब तक लिए मिली एक और नई exciting video में, thanks for watching, thanks for watching, jai in